आर जेडी के लोग सराब के काड़ो वारी हैं इसलिए इनको इससे तकलिफ हो देश्वी आदभ तो पड़े लिखे हैं नहीं उनको तो जानकारी कुछ है नहीं अब निती आयो का एक तो रिपोर्ट लाया आपने बोल जें लिपोर्ट का करेटरिया क्या है लेकिन आब किस द्रिश्टी से कहा रहा है कि यह पूरे स्टेस्ट है और कई-कई बातें उठाया है उन्होंने जुस्वी आदव जी को कहिए पहले बिहार में रहने के लिए जहां से जीते हैं वहां की जनता की सेवा करने के लिए अगी सुधी लेने उनको वहां भी जाने के लिए उनको बोले का और मेरेनेता पर उनको बोलने का क्या हक है आई-ए आइवी टीवी देखता है इंडिया कि आधी होगी सर्कार करना और सरकार की जवाब देही है कि भी आयोग का मामला हो कि आयोग के जो मामला है निती आयोग ने क्राटेरिया नहीं क्लोज किया है और विच क्राटेरिया ही सेइंग ब्यार इस लास स्टेज वो तो क्राटेरिया पता नहीं रहें 15 साल का जो हमारे पास आंकड़ा है जो हम लोग कह रहें कि कैसे हमने इस 15 वर्षु में हमने बिहार को डिफलेम्ट का आप इंडिया तुडे का सर्वे देख तो आप नीतियायोग का जो क्राटेरिया है वो डिस्क्लोज करें नितियायोग और हम तो बार-बार कह रहे हैं कि हमको सेंट्रेंस मिला चाहिए वाइ नितियायोग इस नौट क्रेटिंग एस लास्ट स्टेज अगर हम यह कहते हैं कि इतने प्रयास के बावजूद भी जो ह आस्ट्रेंट सेेल वाइवे का अलग है है आप बजली को हर घर में हमने पो पहुचाने का काम किया है 12 परतिकार स्कूल के बहार थैंayo एक प्रतिसास कम बच्चे स्कूल के बहार है हमने स्कूल प्रात्मिश प्रात्मिक बिद्द्यालें tari और की निर्मान की आनिर दो है नहीं उनको जानकारी कुछ है नहीं निती आयोग के एक फिल लाए हें में करना чुन वे दी जब दिद्धार्थे दना चलिए विद्धार्थी प्रटेस्ट करेंगा ना बाई तो तो हम बार-बार कही रहें कि रहा हैं क्या फर्मूला आपका है क्राटेरिया फिक्स करने का सब्सक्राइब अब लगाता है अब देखना चाहिए आकड़ा निकालिए प्रशासनी स्कूनी पट रही है अचानक कहां बदला है सरकार कारवाई सरकार का उस दिन भी हम प्रसंसा किये थे कि इन एक काम है बना सुन्दर काम है लेकिन आपने तो कहा था कि समिक्षा करना चाहिए पाथ साल हो चुका है सुला सुला तारीकों तो समिक्षा हुई थी उस पर लेकिन कुछ भो ले रहा है उसके बाद आपका स्टेटमेंट आया था कि नहीं अब कुछ नहीं नहीं तो मेरे स्टेटमेंट पर ही सरकार इतना गंभीर होगर कि इतना चापा पर रहा है आपको लगता है कि लोग पकरा रहे है और वे तो हमलों के सामने है कि आप देख़िया कि कि इंफ्रास्ट्रक्टर के मामले में बिहार में कितना काम हुआ है बिहार कहां से कहां चला गया अब तो नितियायोग है उनका मांदन क्या क्या है उसको देखना परेगा लेकिन जमीन पर अगर हम लोग महसूस करते हैं तो बिहार में गुनात्मक परिवर्तन आया है बिहार कहां से कहां चला गया इसका कोई परिकल्पना नहीं निश्चित रूप से उनका मानक क्या है हम लोग तो जमीन पर देखते हैं कि विकास में चार चांद लग रहा है लेकिन आब किस दृष्टी से कह रहा है कि ये पूरे स्टेस्ट है और कई-कई बातें उठाया है उन्होंने लेकिन इसको देखना परेगा कुल मिला करके बिहा कि उनके समय में बिहार के अंदर लोगों का तनखा कितने दिनों के बाद मिलता था और कितने लोगों को तनखा मिलता था अड़े बरास पस्ठ है मैं तो डेटा की बात करता हूं अंतिम बजट जो रावरी जी बनाई थी बिहार के अंदर वो लगभग 24,000 करोर रुपे का आज मानिये नितिस कुमार जी के नित्रुत में यह सरकार 2,18,000 करोर का पिछला बजट बनाई है तो यही बताता है कि बिहार किस प्रकार से आगे बढ़ा है बिहार कहां जा रहा है बिहार के अंदर कुसल नित्रुत तो खड़ा है और इन लोगों को थोथी दलील देने से बिहार थोड़े पीछे मूर के देखने वाला है बिहार आगे बढ़ रहा है बिहार आगे बढ़ता रहेगा और नितिस कुमार जी के मानिये नितिस कुमार जी के नित्रुत में तारकिसोर जी के नित्रुत में रेनु देवी जी के नित्रुत में हम लोग नहीं बड़ी लक जीवन जीते हैं वो क्या बोलेंगे बिहार के लिए उनको कोई हक नहीं है बिहार पर कुछ बोलने का और मेरे नेता पर उनको बोलने का क्या हक है आप जड़ा देख लीजिए ना हम तो डेटा बता रहे हैं कि 2005 तक बिहार के अंदर कितना मेडिकल कॉलेज खोले हैं राबरी अपने तडिके से चीजों को रखता है उसके पारामीटर्स अलग हैं लेकिन बिहार को हमने फर्स से उठा के आस्मान में लाया है इसमें कहीं कोई दो राए नहीं है शराब को लेकर के अंगामा हो रहा है जरीली शराब से मौत को लेकर साल पीते क्यों है लोग सराब तो सराब पर परतिवंद है क्या ये लोग हिमायती है सराब पीने वालों का जरा उनसे पूछिए कि ये सराब पीने वालों का हिमायती है क्या तो संकल्प क्यों लिये थे, इनका नेता भी बिहार विधान सभा के अंदर संकल्प लिया था, कि न सराब पीएंगे न सराब पीने देंगे, फिर इस बात को लेकर परदर्सन करना मुझे ताजूब होता है, कि इनकी कोई नीती है की नहीं, इनके पास कोई नेता है की नहीं, और सदन में किस हैसियत से इनका नेता खड़ा हो करके सपत लिया, कि न मैं सराब पीऊंगा, न पीने दूंगा, इस पर चर्चा करना, ताजूब है मुझे, कि किस-किस परकार का नेतृत्तु बिहार को देने की चिंता कर रहा है, ये लोग, बिहार की जनता इससे भीफ और इड़